अब ये गोरे अंकल किस वजा से गले फाड़ फाड़ के चीखें मार रहे थे ये जानने के लिए आपको मेरे साथ समंदर पार का सफर करना होगा और इस सफर की A to Z डीटेल आपको इस व्लोग में मिल जाएगी अब A to Z बोले तो खाना पानी से लेकरना वाश्रूम तक की डीटेल तो भाई अगर आप जहाज में नहीं बैठे हो ना तो आज रेडी हो जो आज ही कट्टे जहाज में सफर के तो हाई असालेकूम आज के दिन बहुत इंटरस्टिंग लोग ओने वाला है तो मैं जेमिनी से जाओंगा ब्रिटिश एरवेस पर के यहां फ्रैंक्फर्ट से उडएगी पहले ही त्रो जाएगी ही त्रो में फिर एक डीडी हिंटे का हमारा स्टे है और पिर उस्टे के बाद हो ही त्रो से आगे साहांबाद जाएगी तो इस वीडियो में मैं आपको सारी डीटेल देते हो एक फिर यह छोटा बैग होता है नोमली एरलाइन में होता है कि यह 8 kg गालाओ करते हैं लेकिन ब्रिटिश वाले यह मने कॉल करके पता गया थो कहते कि आप इसमें भी हैंड गरी में भी 10 kg फिट कर सकते हो अब 20 kg हो नहीं रहाया तो आप अटे रख लो इसमें एस 10 kg अगराग जाना के जी बैक भर दी है यहां से और अब यह तब ही बंद होगे जब आप उपर बैठेंगे इसके तो और आपने ड्रेस भी लिख ले ना इनकेस अगर आपको समान हिदर उदर हो जाता है तो निकर ने से पहले लाज भी आपने डोकुमेंट चेक कर ले ले अच्छा तो मैंने टिकेट बुक करवाई थी तीन महीने पहले ब्रेटिश की जर्मिनी से अब नर्मली दिसंबर का महीना होता है जिसमें आपको चुटिया होती है तो फ्राइट सबसर बहुत महेंगी होती है लेकिन थोड़ा पहले बुकिंग करवालो जिस तरह मैंने करवाते हो तो इमरेट सबसे महेंगी पढ़ती है आपको 900-900 तक की अगर बॉरलेट करवाऊ तो और बाकी फ्राइट जो होती है तरुकिश मुनासिब है सोदिया की बहुत अच्छी अच्छी आयोई थी ओफर्स बहुत सबस्ती परड़ी थी ब्रिटिश अभी नहीं चलने और बॉरी चाहर सोगय की पढ़ी ती और मैंने और इमान लीद रिखिय थी उनकी वेबसाइट से जाके लाइक एने ट्रैवलिंग एजन्त जो इंके थ्रून लीथी डिफर्न वेबसाइट होती है जो आपको टिकेट दे भी रही होते हैं सिर्फिय प्राइट से नहीं तो वह वाला अमाउंट आपका रिकल्कुलेट होगे वह वाले पैसे आपको जाएंगे वहाँ पर इसलिए मैं प्रैफर करता हूँ के डारेक्ट उनकी अपनी वेबसाइट से ले लो जो भी एलाइजर उनकी वेबसाइट से अगर सबस्ती मिल रही है तो तो मैं 470 की मिली थी पाक्सथा की जो के जर्मίνय डो पाक्स्तान काफी सुझती है और बिटिश का सूना भी है कि अच्छी एलाइजर है Spirians अच पहली दफ़ा होगा, Emirates का हो चुक है, 72 का हो चुक है, सादिया का हो चुक है और किसका हमाता , तरकिश तरकिश का हो चुक है इसका नहीं ओ, बरेटिश का नहीं ओ अभी तक लंडेन भी हीत्रो एरपोर्ट में पहली दफ़ा जारो और सुने हीत्रो बड़ा काफी बड़ा एरपोर्ट है आप गहे हो ये मेरे खाल में ये बीग आप जाएंगे नोंके साथ पी आप अच्छी फ्लाइक साथ आपको सफा कड़ें बड़ी शेतानी है अशी है आप पी ए अच्छा सब्सक्राइब तो ये तो जैन्मन केसे है पीजार जाहिए ना हो थो भई हम खत्रों से खेलते हैं हम लोग अपने पहुंच कि है तो एरपोर्ट पहुंच कि है जबसे पहला जो आपने काम करना है आपने ढूदनी है कि आपकी अपकी एलाइन्स काउसी है वह साम अपना पकना है जाईए नापकी ऑदे प्रयाप्ट प्रया अपनेड़ के टो छेंगे घालकार जो डियोंच क्रूंच के लिए जो यो तो संब्झा इती समिग है Western अगर छल रही है पीछे-वीश छलते लोग मने आगे लादा मुसा जाना है बादा मुने खें जाना है मामू कहीं पहुचे होंगे ja लोग कहीं पहुंगे तो यहां पर आप देख लिए और आराम से हलके हो जाए तो जर्मन में तामन लेडीज होता है और हेरन जेंटलमेन होता है मैं कबर आगया था कि वहां मुझे कौन देख रहा है वो मैं ही था शीशा यहार एक तो पेंडे होने का यह नुक्सान है दोड़ा सा अच्छा खेर हैं मैं बता रहा था जेंटलमेन को कहते हैं क्योंकि आई एम जेंटलमेन जो के रपोड़ पर आके सेरकते कर रो खेर चलता ह किरते हैं हम हमें दी फाइव ढूलना है यह आपको दी नजर आ रहे है दी वन टु ट्वेंटी भी उपर है फिफ्टी तो फिफ्टी नाइन भी उपर है ति आपको बार नजर रहेगा चेक इन डी अपने बार्डिंग कार्ट दिखाने है और बस हम मेरा ख्याल है ट्रांज तल्ले मिन्त करो फिर तरे मोशन चोट के वादी है है तो अब हमारा पहला सेक्योर्टी का मरहला कंप्लीट हो चुक है और अब हम जा रहें अपने गेट पे यह वाला वो ट्रांजिट रीजन है इसके अंदर आगे हैं यहां पर दुकाने मिलेंगे आपको वड़ी फिट कि पोड़ी महंगी होंगी लेकिन कोई नहीं बात नहीं है एरपोट वाली जागर पे हमेशा महंगी होती है जिसे क्योंके भाई ती जादा दफार ट्रेवल नहीं किया एक दफारी किया दूसरी बार है कुछ मुछ मुछिकल तो नहीं आ रही है आपको प्रीपट मैंदे 30 यह बिजद तो नहीं है अगरी बंदा पर गुर्बत का मताख यह बर्दाशनी होता भगी तो यह डी फाई आगे और यहां से अब हमारी चेकिंग का सख्त मरहला स्टार्ट होगा है मैं पर ची नहीं पर टेकिंगा सब्क्राइब हुआ है ठाख तो नियुल जाए उसाड़ ने लगी तो जो जो बाजी ने कहा है अग्जा जब नियुल नम्मर की पह पुंझार है फॉरआज़ी जा रहे हैं? एक अमारे लाइने होती हैं. प्रिवर्टी लाइन हैं. भटभिए। ज़कि हम टीजा रहें हैं को हम एकोनमी वाने हैं के लोग सामने जर्ज नेहीं जिर्च नेहीं, सॉर्सम्हें कोटा लिए है कि अविड़े बाप के बापा के लिए अखिर बाप आपके। ज़ने निवागे हैं वह दो जारी हैं नहीं कर दोग अब बैच सकते हैं वो घृत बैठ सकते हैंगे यह तो फुल है आपको सारा जहाज का व्यून हुजर आजाएगा ये सीट्स हैं और टीवी बगार वाला सेटी स्क्रीम का कोई सीन नहीं है जहाज छोटा है भी से पता लग गया है और छोटे जहाज पर नहीं दख्के भी अपसर काफी लग रहे होते हैं मेरी सीट है यहां पे सीट नंबर लिखा होते है ट्वंडीटू यह वाला बैग मैंने बिताया था यह उपर जाएगा आपके कैबन के ओपर तो वह इस तरह आ गया चलाजी और बाकी यह सीट है यह वाला जो छोटा बैग है वह आपकी टांगों पर जाएगा वहां पर बैग मेरा चला गया है यहां पर स्विट बेल्ट होते हैं तो साइड पेल्ट लाज मी पहले है तो मैंने एक क्यू कुनेक्ट बस की वीडियो गनाई थी तो पाकिस्तान में बस चलती है बड़ी आला किसुपी बस है उसकी जाने सीट होगेरा और सारी चीज़े दिखाई थ और मैं कंपेर कर सकता है अब आप जा कि उस कुनेक्ट वाली बस की वीडियो देखें और में में बिता है यह सिटे बेते है यह वे तो गुनेक्ट की बेतर है इस पुड़ा सा लेट चल रहे है उसके यह माजरत की है बहुत है तो अब बैटा हूँ आट अट इस तरह बश् इतरों खेरिए से पहुंचे है लेकिन जो हमरे टांजिक टाइम है उस रफ एक गिंट है और इतरों का एपुट सुने है बड़ा है तो मैंने ना भागना है अभी इंफर से इतरों की फ्रैट के एक्सपीय है जहाज ठोटा था जैसा कि आपने देखा लेकिन देखा लेकिन एक गिंटे की छोटी फैर्टी तो अकसर जहाज छोटी ही होते है लेकिन यह था कि टाइम पे पहुंचा दी है जिन्दा खेर खेरिए से पहुंचा दी है तो आगे देखते हैं आगे मैं एक्सपेक्ट किया रहा हूँ कि बड़ा और फृत किसम का जाद होने होना है अभी ह है और गेट सी पह और गेट झाना है हुआरा गेट सी है और यहाँ जाएंगे गेट बी पह हूए लेकिन फैदर давайте बेस लेकिन इन लगाया भी हुआ है कि सामने अपका स्टॉप है यहाँ से बस्रें तो फर्स टॉप ब घeट होगा ब्रु सेटंड स्टॉप एगेट होगा और यहां से आपकी बसे जाएंगी इस तरगा से आज से जादा तो इस बस के आवाद है तो यह दो मिनिट में हमारा बी गेट आगे है अगर हम पैदल जाते तो लिखा था उनों ने दस मिनिट के तो यह आगे हमारा बी गेट अब हमें इंफर्मेशन चाहिए तो यहां पर देखेंगे एक तो इंफर्मेशन ठूस ठूस के भरी होती है वन्दा क्या क्या इधर उदर नजरे गुमानी बढ़ती है सुना था यूके की स्क्योर्टी तोड़ी हेवी होती है लेकिन नॉर्मल ही थी जैसी चेकिंग थी जैसे जर्मेनी की थी हम बहुत जल्दी पहुंचके हैं अपनी मनजर मकसूत पे जो के विकेट भी 36 था है इतरो में इसनाबाद पहुंचने में टाइम है लेकिन जो थोड़ा कह रहे थे कि एरपोर्ट बट बड़ा है जो टाइम है तो आप मेक्सिममम 10-15 मिंट में पहुंच जाएंगे अगर रशना हो तो यहां पे सारी कीमते पाउंड में होगी है भई खाने का बता दू जो निका सप्लेंड इसमें हम अभी आये थे ना पाउंड त्थरिय फैय। थोड़ा सा ओठंड गरते तो यह आईस्प्रीम बन्जाए खाएंटे कि करें आला के शुक्रर्य भूप में अच्छ है अच्छ हैं पर आपने पने चैनला के बास्तूम देख हो हुगे अपर यह देखेंगे तो अब वोभू जाएगे इंडर होते ही इस किसम का स्वाइग है बातरूम कम फाइफ टार होतल जादा लग रहे हैं पर प्रिटिसेक्स पे कॉन्टेक्ट करें थैंक यू चेक करें लंदन में भी उर्दू चलती है इसे बाती है इंडेकर स्टेय है और अभी हमारा चेक इन भी नहीं कूलेगा तो हमबॉर्डिंग करवाएंगे फिर जहाज के अंदर बेटेंगे बिडिश एरवेर्स के इसरे जहाज पे जा रहे है जो के इसरों से इस्रामा जा रहे है तर बड़े जहाज के तरह यहाज पे भी तीन तीड चीजें तीन स्यूट इस साइड है तीन स्यूट मेडल में और तीन स्यूट से उस साइड पे जहाज अच्छा है और कमफरटेबर लग रहे है अगया तो आप यह वना बटन तबाएंगे यह टीवी आप का इल्स पर नीचे होता है यह बटन दबा के आप उक पर खेंच सकते हैं एक से तूड़े कर तो इल्स पर टीवी यहाँ पर होता है मुझे भी पता लगा यह और फाइदा आपको यह होता है कि आप जितना चोड अगया तो बेली चेड़ है और आपको तक्या देते हैं तक्या का बड़ फिट सीन है लाइक जब मीन डारी होती है से पीछे रखते हैं आप सर के और बड़े राम से आप सो सकते हैं जो कि मैं अभी करने वाला हो दोड़ी देर तक जहाँ प्रॉपर लाइक एमरेट्स बाइसरे में पहले हैं जोड़ शुक्त हैं जोड़े पाइसरे नहीं है यहां से आप यहों ते हम गेल उन्हे उन दीक एपर मॉन दे आड़ी है बाइस आपके तो यह पैसे पुरे हों जिखी है रहा है था से जूर जारे उन्ट उर्चा घुट अब बड़ा जावाज है न पिछले जाहस में तुम दोगों को साथ नहीं किर सकी तुम लोग साथ साथ भी जाओगे खुले डूले जाओगे इना पेक गाने बाने सुने बच्चा है तो बच्चा होनी क्यों चीज देखने आप अबाने रिक्चा रिक्चा इत्रा फास्ट है कि छोड़ भी दिया पर भी चले जा रहा है अवी जाओगे है तो इन्हें आपको मोटल दी है साथ में बचल दी है कुछ सेलेड भी है, मीठा भी साथ में होता है, इनका मीठा बड़ा फिट होता है, अफसर जहास का इसका तो मैं पहली बिदा फाचा कूंगा, ओर नाइस, लेकर अच्छा लग रहे है, साथ में दाल भी है, चावल भी है, और ये चिकन भी है, तो अच्छी जोइस लिए है, मैं मुझे बड़ फिट लगा था, और दूसरा इनका ब्रिटिश का बड़ फिट है, बाकी तुर्किश बगेर से जादा बेतर लगा है, मुझे तो खारे के मामले में गुड है, ब्रिटिश जोट है, असाथ में अचार भी था, एक प्रोपर देशी सीन किया है, अचार, चटन काफिरश है जाहाद में, अभी हम बस निकल रहे हैं, और नीम से हालत होड़ से टाइट है, ठकावड होगी है, और यह है कि अलाद मिला फिर फिर से पहुंच है है, कोई धक्य नहीं पड़े है, हमें बड़े बड़ सकून से लोग थे, बड़े तमीजदार सब पाकिस्तान एक्सपीरियनस अवरल इन शौत अच्छा खाना, तकरीबर नहीं नहीं प्रिटेश प्रिच्टा लेट किया लेट लेट इस लेट चली थी, तो इतना रेट इट इस पेंड़ रहा था में, बाकी यह था के जाबन क्रूब, जर्मली लड़किया एको श्ट रही है, यह पर बाज़िए लोड़े थे, एक आदी माईया के ले लड़कया नहीं थी उसके अलावा जहाद में थीजार ट्रेबुलेंस नहीं हुई तो काफी स्मूथ राय हमारा सारा सफर, लेंडिंग श्मूथ थी लेंडिंग उस्मूर्ट थी बहुत अच्छा रहा, इस्पेकेशन से ज्यादा अच्छा रहा अवराल अच्छी रही है, बाकियों से बहुत बेदर है कोवेट तो कहरा से तर्किश से कंपेर करें के बेदर है? कुछ कहा नहीं सकता है, मुझे बराबर बराबर है लेकिन तर्किश से थोड़ा से डिस्टेंस कंपड़ता है आपको बहुता है तोड़ा से शौन पढ़ता है अगर इसाबाद एरपोर्ट के अगर कहेंगे तो इसाबाद एरपोर्ट का भी व्लोग बना देंगे हमारा चोटा सा ब्रिटिश एरवेस का रिव्यू आपको वीडियो बसंद है यह तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें पीस आउट आप